गलती से भी इन चीजों को ना रखें जमीन पर, देवी देवताओं का होता है अपमान। हिंदू धर्म में पूजा पाठ का विशेष महत्व होता है। लगभग हर घर में रोजाना सुबह और शाम के समय में पूजा की जाती है। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। लेकिन कई बार रोजाना पूजा पाठ करने के बावजूद भी घर में अशांति रहती है और शुभ फल की प्राप्ति भी नहीं होती। इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। वास्तु के अनुसार अधिकतर लोग पूजा पाठ करते समय कई तरह की गलतियां करते हैं। वास्तु के अनुसार vastu shastra में कई चीजों के बारे में बताया गया है जिससे किसी भी व्यक्ति का जीवन सफल हो सकता है। वास्तु में कुछ गलतियों का भी जिक्र किया गया है जिसे करने से व्यक्ति के जीवन में मुसीबतें बढ़ सकती हैं। वास्तु में पूजा पाठ के कुछ नियमों के बारे में भी बताया गया है। बहुत से लोग पूजा पाठ के दौरान जाने अनजाने में कई गलतियां कर देते हैं जिससे देवी देवता आपसे नाराज भी हो सकते हैं। ये गलतियां आपके व्यक्तिगत जीवन और घर की सुख शांति पर असर डालती हैं। ऐसे में आज हम आपको मंदिर और पूजा पाठ से जुड़ी ऐसी गलतियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो अशांति और सुख समृद्धि की हानि का कारण बन सकती हैं। आइए जानते हैं उनके बारे में। जमीन पर ना रखें शिवलिंग। शिवलिंग भगवान भोलेनाथ का प्रतीक है। माना जाता है कि भोलेनाथ में इस पूरे ब्रह्मांड की ऊर्जा समाहित है। ऐसे में शिवलिंग को भूलकर भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। शिवलिंग को हमेशा पूजा स्थल में साफ जगह पर रखना चाहिए। यहाँ ना रखें दिया। पूजा करते समय दिया जरूर जलाया जाता है। ऐसा करना काफी शुभ माना जाता है। ऐसे में दीपक को कभी भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। दीपक को हमेशा थाली में किसी स्टैंड पर रखना चाहिए। शालिग्राम को ना रखें जमीन पर। हिंदू धर्म में शालिग्राम को बेहद पूजनीय माना गया है। शालिग्राम का प्रयोग भगवान का आवाहन करने के लिए किया जाता है। शिव भक्त पूजा करने के लिए शिवलिंग के रूप में शालिग्राम का इस्तेमाल करते हैं। भगवान विष्णु की पूजा में भी शालिग्राम का खास महत्व होता है। जिस घर में भी शालिग्राम स्थापित किया जाता है वहां सुख और समृद्धि अपने आप ही आने लगती है। लेकिन इसे जमीन पर रखने से आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। कभी भी शालिग्राम को जमीन पर नहीं रखना चाहिए।
मूर्ति को जमीन पर न रखें। मंदिरों की साफ सफाई करते समय अधिकतर लोग मूर्ति समेत सभी चीज़ों को जमीन पर रख देते हैं, फिर सफाई करते हैं। आपको बता दें कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। मंदिर की सफाई करते समय मूर्ति को कभी भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से भगवान का अपमान होता है और आपके घर की शांति भंग हो सकती है। मंदिर की साफ सफाई करते समय मूर्तियों को हमेशा किसी कपड़े या थाली में रखें। हिंदू धर्म में शंख का विशेष महत्व होता है। धार्मिक अवसरों पर शंख बजाना काफी शुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिस घर के पूजा स्थल में शंख रहता है और प्रतिदिन बजाया जाता है, वहां पर मां लक्ष्मी का वास बना रहता है। साथ ही ये भी माना गया है कि शंख की मंगल ध्वनि से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। माता लक्ष्मी की पूजा शंख के बिना अधूरी मानी जाती है। ऐसे में इसे जमीन पर रखने से नकारात्मक प्रभाव पड़ता है और धन की हानि भी होती है। सोने के गहने पर रखें सावधानी। आपको बता दें कि सोने के गहने मां लक्ष्मी का रूप माने जाते हैं, जो भगवान विष्णु को अति प्रिय होते हैं। ऐसे में सोने के गहनों को भूलकर भी जमीन पर नहीं रखना चाहिए। इससे देवी देवताओं का अपमान माना जाता है। साथ ही पैरों में भी कभी सोने के आभूषण नहीं पहनने चाहिए, ये शुभ नहीं माना जाता है। सोने के गहनों को हमेशा किसी कपड़े में लपेट कर रखना चाहिए।